अपन बात करेंगे JEE ADV के लिए। JEE ADV में कैसे कैसे क्वेश्चन अपने आए हुए हैं। देखिए बेटा, पहला पैसेज के बेस पर दिया गया है, आईपी पर बेस्ड क्वेश्चन था। Consider the following ionization energy of the of for a metal M. M metal की ये एनर्जी दी गई है बेटा अपने को। पहले दी गई है वो delta H plus eight five eight zero, दूसरी eighteen point fifteen, two seven four zero और ग्यारह हजार छह सौ। ये अपने को क्या दी गई है, एनर्जी आईपी दी गई है। Total number of electron in outermost shell of metal M is, इन दोनों के बीच में डिफरेंस ज्यादा है बेटा, इसका मतलब तीन इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद में, इसका मतलब तीन इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद में क्या हो गया है, तीन इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद में अपन ने क्या किया है, इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन ले लिया है। जैसे अपने पास अगर एल्युमिनियम हो तो ये आईपी वन होगी, ये आईपी टू होगी और ये आईपी थ्री होगी, ये आईपी थ्री होगी, IP one, IP two, IP three, ये आईपी थ्री होगी, ये आईपी फोर होगी, IP three, IP, IP one, IP two, IP three, IP four. ये आईपी फोर का बहुत ज्यादा वैल्यू होगी किसके कंपेयर में, आईपी थ्री के कंपेयर में। वो इसलिए बेटा क्योंकि यहाँ पर इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन आ चुका है, इसका मतलब इसके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन थे, तीन थे, इसके आउटर शेल में कितने थे, तीन। तो अपने देखते हैं आंसर कौन सा हो गया, सेकंड आंसर होगा। ये ध्यान रखना, अपने यहाँ किया क्या आंसर आया तीन, तो अपन ने यहाँ पर तीन लगा दिया, ये ऑप्शन नंबर तीन है, जबकि आंसर क्या है, तीन है। वो कौन से ऑप्शन में है, दो नंबर में, तो आंसर आ जाएगा अपना सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं, which one of the four ions has largest electron gain, electron affinity? Electron affinity बेटा क्या पोस्ट जेड इफेक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, जेड इफेक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। जेड इफेक्ट जितना ज्यादा होगा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी उतनी ज्यादा होगी, ठीक है। तो जेड इफेक्ट बेटा पॉजिटिव चार्ज बढ़ने पर जेड इफेक्ट क्या होता है, बढ़ता है, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ, अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट बात करते हैं, next more than one question है, निम्नलिखित में कौन सा कौन से सही है, कौन से कौन से सही है। पहली बात करें आयनिक साइज, आयनिक साइज के लिए बात करें बेटा, पॉजिटिव चार्ज बढ़ने पर आयनिक साइज क्या होती है, डिक्रीज होती है, नेगेटिव साइज बढ़ने पर आयनिक साइज इंक्रीज होती है। तो पहला स्टेटमेंट अपना क्या हो गया, सही है, वन और मोर देन वन आंसर है। देखिए नेक्स्ट बात करें electron gain enthalpy, electron gain enthalpy की बात करें तो यहां अपन देखें तो सल्फर की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी में बात करें, ऑक्सीजन सल्फर Fluorine, chlorine, nitrogen, phosphorus, अगर इनकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी देखी जाए तो ऑर्डर अपने पास क्या आएगा, सबसे ज्यादा क्लोरीन, फिर फ्लोरीन, फिर सल्फर, फिर ऑक्सीजन, फास्फोरस और नाइट्रोजन। तो ये स्टेटमेंट अपना कैसा हो गया, रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट बात करें I B R F chlorine electron gain enthalpy, इनमें इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की बात की जाए सेकंड पीरियड वालों की, सेकंड ये सॉरी सॉरी सेकंड पीरियड वालों की electron gain enthalpy third period वालों से कम होती है, क्योंकि सेकंड पीरियड के साइज छोटे होने के कारण आने वाले इलेक्ट्रॉन को क्या मिलता है, रिपल्शन मिलता है। तो अपना आंसर थर्ड भी आ जाएगा। फोर्थ बात करें मेटालिक रेडियस की बात करें तो टॉप टू बॉटम जाने पर साइज इंक्रीज होती है, नंबर ऑफ शेल इंक्रीज होते हैं, नंबर ऑफ शेल इंक्रीज होंगे तो क्या होगा, आई मेटालिक रेडियस भी इंक्रीज होगी। तो फोर्थ ऑप्शन भी अपना सही है, तो अपना आंसर आ जाएगा one, three and fourth. Next question देखते हैं। Select the correct order of the periodic property of the species. कह रहा है आयनिक रेडियस। बेटा अभी मैंने बताया पॉजिटिव चार्ज बढ़ने पर आयनिक रेडियस क्या होती है, इंक्रीज डिक्रीज होती है। तो ये स्टेटमेंट कैसा हो गया, रॉन्ग हो गया, सही नहीं है। ये बात करें सेकंड आईपी की बात करें, सेकंड आईपी बिल्कुल ऑक्सीजन की ज्यादा होगी, क्योंकि यहाँ देखिए यहाँ पी टू आएगा, यहाँ पी थ्री आएगा, तो पी थ्री की आईपी ज्यादा होगी किससे, पी टू से। एटॉमिक रेडियस की बात करें, कॉपर और जिंक के लिए बात करें तो जिंक की एटॉमिक रेडियस ज्यादा होती है, क्योंकि इसका इंटरनल शेल होता है वो कंप्लीट हो जाता है, इसके कारण साइज बढ़ जाती है। तो ये स्टेटमेंट भी अपना राइट है, ये स्टेटमेंट भी अपना राइट है। कह रहा है फर्स्ट आईपी, इसमें बेटा जी लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन आ जाता है, इसके कारण टीएल की थैलियम की आईपी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है किससे, इंडियम से। तो अपना फोर्थ ऑप्शन भी सही आ जाएगा, तो आंसर आ जाएगा अपना two, three and four. Next बात करें, सेलेक्ट द करेक्ट ऑर्डर. आकार के एक्वस कंडीशन में बात कर रहा है बेटा, किसमें, एक्वस कंडीशन में। एक्वस कंडीशन में क्या होता है, स्मॉल साइज होती है वो लार्ज हो जाती है ज्यादा हाइड्रेशन एनर्जी के कारण। तो इसमें अगर साइज के एक्वस कंडीशन में साइज की बात करता है तो ऑर्डर क्या आता, ये आता, तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया अपना, रॉन्ग हो गया। जबकि यहाँ बात करें कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी के लिए बात करें तो कंडक्टिविटी भी ये रॉन्ग आ जाएगी, क्योंकि कंडक्टिविटी साइज की क्या होती है, साइज के इनवर्स होती है। कंडक्टिविटी साइज के इनवर्स होती है। सबसे ज्यादा कंडक्टिविटी किसकी आएगी, आयोडीन की, और सबसे कम किसकी आएगी, फ्लोरीन की आएगी। किसकी आएगी, फ्लोरीन की। तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो जाएगा, कैसा हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। आयनिक मोबिलिटी की यहाँ बात करता है, वही बात है जो पहले साइज, साइज में छोटा था वो बड़ा हो गया, और जो बड़ा था वो स्मॉल हो गया। तो यहाँ ये स्मॉल आएगा, ये स्मॉल होगा तो इसकी साइज, इसकी कंडक्टिविटी या फिर अपन बोले मोबिलिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो ये स्टेटमेंट अपना कैसा होगा, सही आएगा। नेक्स्ट बात करें, कह रहे कंडक्टिविटी, ये सिंपल, इसने एक्वस नहीं दे रखा है बेटा, एक्वस नहीं दे रखा है तो अपन नॉर्मल साइज से देखेंगे। नॉर्मल साइज एल्यूमिनियम की ज्यादा, एल्यूमिनियम की स्मॉल होती है तो कंडक्टिविटी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो फोर्थ ऑप्शन भी अपना सही है, तो आंसर आ जाएगा third and fourth.
नेक्स्ट बात करें, हाँ जी, the by product of Solvay process react with Na2CO3 to form a compound X। अब हम बात करते हैं साइड प्रोडक्ट क्या होता है, NH4Cl plus किससे, सोडियम कार्बोनेट से रिएक्शन करता है Na2CO3, तो अपने पास क्या बन जाएगा, ammonium carbonate NH3CO3 plus NaCl बन जाता है। क्या बन जाता है, NaCl बन जाता है। इस अमोनियम कार्बोनेट को क्या कहता है, to form a compound X which on heating decompose to give Y। इसको अपन हीट करते हैं तो क्या बनता है अपने पास, NH3 plus CO2 बनता है, NH3 plus CO2 plus H2 प्राप्त होता है। ठीक है, ये कहता है Y is absorb by KO2। Y को कौन एब्जॉर्ब कर लेता है, KO2 absorb कर लेता है। इनमें से KO2 किसके साथ रिएक्शन करता है, CO2 के साथ रिएक्शन करता है। उस पोटेशियम कार्बोनेट K2CO3 में चेंज हो जाता है, किसमें, K2CO3 में। अब पूछ रहे ये Y हो गया बेटा अपने पास, कह रहा है the number of atom per mole of Y is, कितने एटम हो गए बेटा इसमें, एक कार्बन है, दो ऑक्सीजन है, तो अपने पास आ गया आंसर जीरो थ्री। तो अच्छा क्वेश्चन था, इसमें काफी चीजें पूछ ली गई, सॉल्वे, सॉल्वे प्रोसेस पूछ लिया गया है, KO2 की रिएक्शन पूछ ली गई है, ठीक है, इसको अमोनियम कार्बोनेट को हीट करने के लिए पूछ लिया गया है। अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, स्टार लगा लेना, देखना दोबारा बार बार इसको। नेक्स्ट बात करते हैं कि number of elements having positive और जीरो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। देखो बेटा पॉजिटिव किसकी किसकी मिलती है, इन तीनों की पॉजिटिव अपने को इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी मिलती है, क्योंकि इनर्ट गैस की क्या इलेक्ट्रॉन अटेंड करने की टेंडेंसी नहीं होती, उनका ऑक्टेट या फिर डुप्लेट क्या होता है, कंप्लीट होता है। तो आंसर आ जाएगा जीरो थ्री, आंसर आ जाएगा जीरो थ्री। नेक्स्ट बात करें, the number of species among the following having magnetic moment value of 2.84। 2.84 का मतलब अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दो अनपेड इलेक्ट्रॉन है, कितने हैं, दो, दो अनपेड इलेक्ट्रॉन किसमें, वेनेडियम में बेटा कितने आएंगे, डी टू आएगा, दो अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे, इसमें दो अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे, एम एन प्लस टू में पांच होंगे, टाइटेनियम प्लस टू में दो होंगे, क्रोमियम में कितने होंगे, तीन होंगे, इस क्रोमियम में कितने होंगे, छह होंगे, एफ में कितने होंगे, चार होंगे। तो दो किसमें किसमें, टाइटेनियम और वेनेडियम में, तो अपना आंसर आ जाएगा जीरो टू, आंसर आ जाएगा कितना आ जाएगा, जीरो टू। आप करके देखोगे इसमें जीरो टू आंसर आ जाएगा अपना, कौन से कौन से, ये और ये अनपेड इलेक्ट्रॉन दो है। नेक्स्ट बात करते हैं, Find number of compounds in which atom of ions are bonded by only one covalent bond. तो देखें इसमें कोवलेंट बॉन्ड एक है, ये स्ट्रक्चर कैसे है बेटे, S S negative negative positive and N A plus, इनके बीच में एक कोवलेंट, सॉरी ये कोवलेंट बॉन्ड आ गया अपने पास। इसमें कोई कोवलेंट बॉन्ड नहीं है, इसमें कोवलेंट बॉन्ड नहीं है, इसमें कोवलेंट बॉन्ड तो है बेटा, पर इसमें तीन कोवलेंट बॉन्ड है, दो पाई एक सिग्मा, तो ये भी नहीं होगा अपने पास। BaO2, BaO2 की स्ट्रक्चर कैसी होगी, ये पेरोक्साइड है बेटा, एक कोवलेंट बॉन्ड है, तो ये भी अपने पास आंसर आ गया अपना, ठीक है, ये भी आंसर आ गया अपना। NaO2, Na2O2, ये पेरोक्साइड, इसमें भी होगा एक सिंगल बॉन्ड। एक इसमें बात करें, इसमें भी एक कोवलेंट बॉन्ड होगा, किसके बीच में, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में, तो अपने पास आंसर आ जाएगा NaOH, Na2O2 and Na2S2, zero three answer आ जाएगा, कितना आ जाएगा जीरो थ्री। तो ये अपने JEE ADV के क्वेश्चन कंप्लीट हुए, जो चार क्वेश्चन अच्छे भी थे और पीरियोडिक टेबल में एस ब्लॉक में ऐसे क्वेश्चन ही बनते हैं।
ये थर्ड नंबर जो पैराग्राफ से रिलेटेड आपके पास क्वेश्चंस है उसमें आपके पास गिवन है स्टील सैंपल है, एनालाइज्ड किया जाता है क्रोमियम और मैग्नीशियम को by the oxidation of Cr2O7 and Mn convert into the MnO4। 10 gram sample है स्टील का, 250 ml solution containing Cr2O4 minus and MnO4 minus 2 and MnO4 minus 2. 10 ml of this portion, इस सॉल्यूशन का कितना ml काम में लिया है, 10 ml of this portion. This solution is added to barium barium chloride solution and adjust the acidity of the solution and precipitate barium dichromate is a 0.0549 gram. इस सॉल्यूशन में हमें ये कह रहा है स्टील सैंपल में क्रोमियम का परसेंटेज कितना होगा, क्रोमियम का परसेंटेज कैलकुलेट करना है इस स्टील के सैंपल में। तो डियर स्टूडेंट्स, रिएक्शंस को हम डिस्कस करते हैं। तो रिएक्शन में अपने पास गिवन ये है, फर्स्ट ऑफ ऑल अपने पास स्टील के सैंपल में क्रोमियम था और क्रोमियम को Cr2O7 minus two में कन्वर्ट किया गया by the help of reagents, and next chromium react with the barium chloride and convert into the barium chromate BaCrO4 में कन्वर्ट किया गया। तो यहाँ से इस क्रोमियम को एनालाइज करना है और क्रोमियम का परसेंटेज स्टील के सैंपल में कैलकुलेट करना है। हम चाहें तो इसे POAC for chromium apply करते हैं, POAC for chromium. अगर क्रोमियम के लिए POAC अप्लाई करते हैं तो हम यहाँ बोल सकते हैं कि जितने मोल यहाँ पे क्रोमियम के होंगे सेम मोल किसके होंगे, बेरियम क्रोमेट के होंगे। Means 1 into W upon MW of chromium equal to the barium chromate अपने पास है उसका W upon MW of barium chromate, molar mass of 1 into W of chromium and at molar mass of the chromium is 52. Next, W of the barium chromate form, the barium chromate 0.0549 gram, 0.0549 gram, and the molar mass of barium chromate, barium 137, chromium 52 and oxygen 64, 253, 253. There is W equal to, अपने पास यहाँ से सोल्व करते हैं तो W की जो वैल्यू आएगी अपने पास यहाँ से इसका 0.0459, यहाँ से W की वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं तो ये वैल्यू अपने पास आ जाएगी 0.282 ग्राम, ये वैल्यू अपने पास आएगी। और यहाँ किस, किस कारण से आएगी, कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, 25 से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि हमने यहाँ कितना पोर्शन लिया है, 10 एम एल पोर्शन लिया है, और एनालाइज्ड कितने एम एल में करना है, 250 एम एल में एनालाइज्ड करना है, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2.82 वैल्यू आ जाएगी। परसेंटेज ऑफ क्रोमियम आपको कैलकुलेट करना है, तो percentage of chromium equal to chromium की अमाउंट कितनी हो गई, 0.282, कितना सैंपल था, 10 ग्राम, मल्टीप्लाई बाई 100, तो कितना परसेंट क्रोमियम आ गया, 2.82% क्रोमियम अपने पास हो जाएगा। Okay students, question number 4, question number 4 में a second 10 ml portion of this solution required exactly 15.95 ml of 0.075 mm standard Fe plus two solution for this titration in acidic medium. तो क्वेश्चन है equivalent of the Fe plus two required for reduce MnO4 minus two is MnO4 minus को। डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं तो हमारे पास जो 10 ml पोर्शन है उस 10 ml पोर्शन में अपने पास Cr2O7 minus two भी अवेलेबल है, प्लस MnO4 माइनस भी अवेलेबल है। ये दोनों मिलकर किसके साथ रिएक्ट कर रहे हैं? Fe प्लस टू के साथ रिएक्ट कर रहे हैं। Both react with the Fe plus two. इस जो 10 ml सैंपल है, इस 10 ml सैंपल में Cr2O7 minus two भी होगा और अपने पास MnO4 माइनस भी अवेलेबल होगा। इन दोनों के इक्विवेलेंट अकेले Fe के इक्विवेलेंट के इक्वल होंगे। तो हम बोल सकते हैं कि equivalent of Cr2O7 minus two plus equivalent of MnO4 minus, equivalent of MnO4 minus equal to होगा equivalent of Fe plus two. Dear students, अभी हमने डिस्कस किया था तो हमने क्रोमियम की अमाउंट कैलकुलेट की थी। जितने ग्राम इक्विवेलेंट क्रोमियम के स्टील के सैंपल में होंगे सेम उसी रेशियो में 10 ml पोर्शन में हो जाएंगे। तो 10 ml पोर्शन में हमने जब अपन क्रोमियम को डिटरमाइन किया था तो 10 ml में जो इसकी ग्राम अमाउंट थी, मींस इसका W upon E equal plus equivalent of MnO4 minus equivalent of MnO4 minus equal to NV हो जाएगा। यहाँ पे हम जो Cr2O7 minus two है उसकी जगह क्रोमियम के ग्राम इक्विवेलेंट पुटअप करेंगे तो same number of the gram equivalent होंगे। तो यहाँ अपने पास हो गया 0.282 divided by 52 multiply by 3, there is the 3 is the n factor of this and it is the 25 divided by 25. 25 से डिवाइड क्यों किया? क्योंकि हमें 10 ml पोर्शन में कैलकुलेट करना है, 10 ml पोर्शन में, plus equivalent of equivalent of MnO4 minus equal to जो अपने पास Fe प्लस टू है इसकी मोलैरिटी, इसका एन फैक्टर कितना होगा? 1 होगा, इसकी नॉर्मलिटी एंड मोलैरिटी इक्वल हो जाएगी। तो 0.075। इसका कितना ml यूटिलाइज हो रहा है, कितना ml यूटिलाइज हो रहा है, 15.95 ml यूटिलाइज हो रहा है। ये हो गया 15.95 ml यूटिलाइज हो गया into ten to power minus three. यहां से equivalent of MnO4, equivalent of MnO4 अगर हम डिस्कस करेंगे तो जो इक्विवेलेंट ऑफ MnO4 माइनस अपने पास होंगे वो इक्विवेलेंट ऑफ MnO4 होंगे 5.44 into ten to power 5.44 into ten to power minus 4 gram equivalent of MnO4 minus used for the 10 ml portion of solution. Okay, next more than one correct question है question number 4. For the reactions of MnO2 plus HCl in convert into the MnCl2, Cl2 and H2O. 8.7 gram MnO2 dissolved in 500 ml of HCl solution containing 7.3 gram HCl per liter. 7.3 ग्राम पर लीटर में प्रेजेंट है। तो हम अगर इस रिएक्शंस की बात करते हैं तो अपने पास जो MnO2 है, MnO2 रिएक्ट कर रहा है किसके साथ, 4 मोल ऑफ HCl, HCl के साथ रिएक्ट कर रहा है। तो एक तो MnCl2 का फॉर्मेशन कर रहा है, प्लस Cl2 का फॉर्मेशन हो रहा है, प्लस अपने पास हो जाएगा 2H2। अगर यहां से हम इसके मोल कैलकुलेट करें, इनिशियल मोल अगर इसके कैलकुलेट करते हैं, इनिशियल मोल, तो इसके मोल अपने पास इनिशियल 0.1 मोल हो गए। HCl का कितना ग्राम है, 7.3 ग्राम है, तो this is also 0.1 gram. Initially 0 and 0 and 0, there is 0 point, finally अपने पास क्या होगा, 0.1 माइनस एक्स, 0.1 माइनस 4x, और ये हो गया x, x and 2x. There is value of x is equal to, value of x is equal to 0.1 divided by 4, 0.025, 0.025 x की वैल्यू पुटअप करेंगे तो ये 0.075 रिमेनिंग रहेगा, ये 0 हो जाएगा, ये 0.025 ml, ये ऑल्सो 0.025 ml, ये 0.05 ml मोल हो जाएंगे। Dear students, there is HCl is limiting reagent, बिल्कुल सही है, HCl is limiting reagent. MnO2 is the limiting reagent, it is incorrect, MnO2 limiting reagent नहीं है। 0.025 mole of MnCl2 form, 0.025 mole MnCl2 form.
560 ml of Cl2 gas will liberate at 0 degree and 1 atm. Dear students, 0 degree और 1 atm की अगर बातचीत करें तो ये अपने पास मोल कितना हो गया 0.052, 0.052 into 20,400 ml। यहां से इसे सोल्व करते हैं तो 560 ml हो जाता है। तो अपने पास ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो correct for this. Next, next question solve करते हैं। Select the correct statement regarding 3py orbital. 3py orbital हमें गिवन है। 3py orbital की हम बात करते हैं। 3py orbital, 3py orbital के लिए n इक्वल टू अपने पास 3 हो गया, L इक्वल टू अपने पास 1 हो गया और m equal to 3py orbital, m और s। डियर स्टूडेंट्स, हम अगर 3py ऑर्बिटल के लिए बात करते हैं तो अपने पास फर्स्ट ऑप्शन है magnetic quantum number must have a positive value. P X Y, P X orbital होती है, पी जेड ऑर्बिटल होती है, पी जेड ऑर्बिटल होती है, पी वाई ऑर्बिटल होती है। जेड के लिए एम की वैल्यू फिक्स होती है 0। एक्स के लिए हम क्या कर सकते हैं, प्लस हाफ कंसीडर कर सकते हैं, माइनस वन कंसीडर कर सकते हैं, सॉरी प्लस हाफ और प्लस वन और माइनस वन कंसीडर कर सकते हैं। वाई के लिए हम क्या कर सकते हैं, प्लस वन और माइनस वन कंसीडर कर सकते हैं। तो ये वाली वैल्यू फिक्स नहीं है कि, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। टोटल नोड है उनकी संख्या, the number of node are 2। Node की अगर बात करते हैं तो थ्री पी वाई ऑर्बिटल में, ऑर्बिटल में जो अपने पास रेडियल नोड हो जाएगा वो 1 रेडियल नोड हो जाएगा, n minus L minus one, one radial node होगा और एंगुलर नोड भी कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो total number of 2 node कितने हो जाएंगे, 2 टोटल नंबर ऑफ नोड हो जाएंगे। अगर हम लोग थ्री पी ऑर्बिटल के लिए हम ग्राफ बनाते हैं किसके between, 4 pi capital R square, pi square और कैपिटल आर स्क्वायर का आर के बिटवीन ग्राफ बनाते हैं, तो ग्राफ अपने पास ऐसा ग्राफ अपने को मिलता है। ये ग्राफ अपने को मिलेगा, इसमें कितनी पीक है, 2 पीक है, तो ये अपने पास 2 पीक अवेलेबल है, तो ये भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। Quantum number n and l are orbital में भी 3 एंड 1 रेस्पेक्टिवली, बिल्कुल n की वैल्यू 3 है, l की वैल्यू 1 है, तो ये भी क्या हो जाएगा, करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। तो ये तीनों इसके लिए करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन से रिगार्डिंग बात करते हैं, question number 6, more than 1 correct.
Uh, 2 gram fuming sulfuric acid. Fuming sulfuric acid means oleum, diluted with water and make a volume of 1 liter. 100 ml of this solution is titrated with 0.1 m NaOH solution. The volume of NaOH consumed at the equivalent point is 43.25 ml. Which of the following is are correct for the above titration? एक टाइट्रेशन हो रही है जिसमें फ्यूमिंग H2SO4 है। Fuming H2SO4 means the oleum, means H2SO4 and SO3 both are available in the solution and both are titrated with the NaOH solution, means that H2SO4, H2SO4, H2SO4 plus SO3 both are react with the NaOH, NaOH. ये दोनों अपने पास H2SO4 and SO3 मिलकर किसके साथ रिएक्ट कर रहे हैं? NaOH के साथ रिएक्ट कर रहे हैं। तो जितना इक्विवेलेंट H2SO4 और SO3 दोनों का होगा उतना अकेला इक्विवेलेंट किसका होगा? NaOH का यूटिलाइज होगा। Let us consider 2 gram of fuming H2SO4 means 2 gram oleum sample है, तो इसका मीनिंग हो गया कि हम इसमें से मान लेते हैं x gram of the H2SO4 and equivalent mass of H2SO4 is 49 and the 2 minus x gram of the SO3 and equivalent mass of SO3 is 40 equal to 0.1 N NaOH, 0.1 into 43.25 ml, 43.25 ml, ये 43.25 ml और कितना 101 लीटर बनाया था, 100 ml काम में लिया, तो कितना टाइम रिक्वायर्ड होता, 10 टाइम इसका रिक्वायर्ड हो जाएगा अगर 1 लीटर सॉल्यूशन कंप्लीट यूटिलाइज करें। यहां से आप सोल्व करते हैं तो x is equal to अपने पास आ जाता है 1.47 ग्राम। 1.47 ग्राम है मींस SO3 तो अपने पास H2SO4 कितना आ गया, H2SO4 1.47 ग्राम हो गया, और जो SO3 की अमाउंट हो जाएगी वो 0.53 ग्राम हो जाएगी, 0.53 ग्राम हो जाएगी। फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस करते हैं percentage of oleum. Percentage of oleum का मीनिंग है कि 100 ग्राम ओलियम में वाटर ऐड किया जाए तो कितना वेट है वो गेन करता है। तो ओलियम की स्ट्रेंथ के बारे में बात करते हैं तो अपने पास यहाँ पे जो SO3 है वो किसके साथ रिएक्ट करेगा, SO3 react with the H2O and form H2SO4। कितने ग्राम के लिए? 100 ग्राम के लिए हमें डिटरमाइन करना है। तो सबसे पहले हम बोल रहे हैं 80 ग्राम SO3 required, required 18 gram H2 and 1 gram required 18 upon 80 and 0.53 gram required 0.53 into हो जाएगा 0.53। ये कितने ग्राम के लिए आ गया? 0.53, 2 ग्राम सैंपल के लिए आ गया। तो मींस अपने पास हो गया 2 ग्राम ओलियम सैंपल रिक्वायर्ड अपने पास 18 अपॉन 80 मल्टीप्लाई बाय 0.53, तो 1 ग्राम 100 ग्राम ओलियम सैंपल, 100 ग्राम ओलियम सैंपल के लिए आ जाएगा divided by 2 and multiply by 100। तो ये वैल्यू अपने पास आ जाएगी 5.96 ग्राम, 5.96 ग्राम। तो अपने पास जो ओलियम का परसेंटेज हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? 100 5.96, 105.96 ग्राम ओलियम का परसेंटेज हो जाएगा। तो ये वाली बात क्या होगी? करेक्ट होगी। Percentage of free SO3, percentage of free SO3 means अपने पास यहाँ पे परसेंटेज ऑफ फ्री SO3 की अगर हम बात करते हैं तो अपने पास SO3 का कितना है? 0.53 डिवाइडेड बाई 2 मल्टीप्लाई बाई 100, तो कितना हो जाएगा? 26%, 26.5 परसेंटेज SO3 हो जाएगी। तो ये भी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Equivalent of SO3, equivalent of SO3 means अपने पास SO3 का इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा? SO3 का ग्राम इक्विवेलेंट जो हो जाएगा, equivalent of SO3, equivalent of SO3 में SO3 की अमाउंट होगी 0.53 मास और इक्विवेलेंट मास कितना हो गया? 40 हो गया। इसे आप सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 0.013, ये हो जाएगा। तो ये बात भी क्या होगी? करेक्ट होगी। Weight of H2SO4, weight of H2SO4 1.47 ग्राम है, तो ये करेक्ट नहीं होगा और ये क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Okay students, next integer type questions and numeric type questions. 6 gram sample containing barium oxalate dot 3H2O, some inert impurity dissolved in the 100 ml of water. A 20 ml portion of this solution required 17.8 ml of 0.015 m acidified KMnO4 solution. The equivalence point, find out the mass percentage of barium oxalate in the original sample. अपने पास जो 0.6 ग्राम सैंपल है उसमें कुछ इनर्ट इंप्योरिटी भी है। यहाँ पे ये रिएक्ट कर रहा है KMnO4 के साथ और कौन से मीडियम में? एसिडिक मीडियम में रिएक्ट कर रहा है। तो बेरियम ऑक्सिलेट जो होगा Barium oxalate BeC2O4, ये अगर एसिडिक मीडियम में KMnO4 के साथ रिएक्ट करता है तो एसिडिक मीडियम में बेरियम ऑक्सीलेट में oxalate ion convert into the CO2 and Mn convert Mn plus 2, KMnO4 convert into the Mn plus 2. There is the equivalent of the barium oxalate equal to the equivalent of KMnO4. Equivalent of barium oxalate means W upon E equal to NV के इक्वल हो जाएगा। यहाँ पे W हमें कैलकुलेट करना है क्योंकि बेरियम ऑक्सीलेट की परसेंटेज हमें कैलकुलेट करनी है, तो W कैलकुलेट कर लेते हैं। इसके बाद अपने पास यहाँ बेरियम ऑक्सीलेट का जो मोलर मास आ जाएगा वो 151, 151 आ जाएगा और इसका एन फैक्टर कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाय 2 हो जाएगा। यहाँ पे एन अपने पास गिवन है कितना, एम अपने पास गिवन है 0.015 इंटू एन फैक्टर कितना हो गया 5 मल्टीप्लाई बाय द 17.8 ml, 17.8 ml। लेकिन हमने कितना ml पोर्शन लिया है, 100 ml का 25, 20 ml पोर्शन लिया है, तो कितने से मल्टीप्लाई करना चाहिए, 100 डिवाइडेड बाय 20 से मल्टीप्लाई कर देना चाहिए। यहां से W हम कैलकुलेट करते हैं तो W is equal to जो अपने पास होगा वो हो जाएगा 0.504, 0.504 ग्राम हो जाएगा। तो परसेंटेज ऑफ बेरियम ऑक्सीलेट हो जाएगा, percentage of the BeC2O4 हो जाएगा, वो हो जाएगा 0.0.504 divided by 0.6 multiply by 100। Nearest integer में ये जो नियर अबाउट हो जाएगा वो 84% हो जाएगा। Okay dear students, next dear students, next if the lowest energy of X-rays having lambda 3.055 into 10 to power minus 8 meter, estimate the minimum difference in the energy between two orbits such that electronic transition would transition of an X-rays. Assume the electron in order shell exert in no influence. Shell exert no influence means the Bohr atomic model applicable है. Would transition from second energy level to first energy level. First of all, we will calculate the energy of X-rays. First off, we will calculate the energy of X-rays. E is equal to Hc upon lambda.
अगर E is equal to H C upon lambda, E is equal to 6.62 into ten to power minus thirty four, three into ten to power eight meter per second, and the given lambda is equal to 3.055 into 10 to power minus 9 meter. There is the E is equal to 6.5 into 10 to power minus 18 joule हो जाएगा, ठीक है। और जो अपने पास डेल्टा E हो जाएगा, delta E is equal to E two minus E one, there is the delta E is equal to 2.18 into 10 to power minus 18 Z square 1 upon N one square minus 1 upon N two square. Okay dear students, तो हम कह रहे हैं डेल्टा ई कितना है 6.5 into ten to power minus eighteen, ये there is 2.18 into ten to power minus eighteen. Z square calculate करना है और 1 by 1 minus 1 by 2 की पावर 2 हो जाएगा। ये इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन हो गया। तो यहां से z स्क्वायर इक्वल टू अपने पास हो गया 4 और z इक्वल टू अपने पास कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। Okay dear students, thank you. Question number 7, 20 ml mixture of CO gas, CH4 gas and helium gas is exploded by the an electric discharge at room temperature with excess of oxygen. Upon bring back to the room temperature, decreases in volume found be 13 cc. A further con contraction of 40 ml occur when the residual gas is titrated with KOH solution. Volume of the helium in the gases mixture. Dear students, यहाँ पे CO gas, CH4 gas और helium gas, helium gas, He plus gas, इनके वॉल्यूम हम कंसीडर कर लेते हैं। टोटल कितना है, 20 ml है। हम मान लेते हैं इसका x ml है और इसका कितना ml है, y ml है। तो ये 20 माइनस x माइनस y हो जाएगा। अगर अपने पास CO गैस, CO गैस है वो O2 के साथ रिएक्ट करता है तो हाफ ऑफ O2 के साथ रिएक्ट करेगा और क्या बना लेगा, CO2 गैस का फॉर्मेशन कर देगा। नेक्स्ट हम कह रहे हैं अपने पास CH4 गैस है, CH4 गैस O2 के साथ रिएक्ट करेगा, 2O2 के साथ रिएक्ट करेगा, 2O2 gas equal to CO2 gas plus two H two liquid बन जाएगा रूम टेम्परेचर पे कूल करेंगे तो। अगर इस गैस की अमाउंट एक्स है तो ये गैस भी कितनी यूटिलाइज होगी, एक्स बाई टू यूटिलाइज हो जाएगी, और ये गैस कितनी बनेगी, एक्स अमाउंट में बन जाएगी। अगर ये गैस वाई एम एल है तो ये कितना रिएक्ट करेगा, टू वाई रिएक्ट करेगा, और ये कितना एम एल बन जाएगा, वाई एम एल का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो हमने कहा decreases in volume, decreases in volume, decreases in volume की हम बात कर रहे हैं तो अपने पास कितना वॉल्यूम डिक्रीज हो जाएगा, अपने पास x plus x by two plus y plus two y plus y plus two y plus y equal to अपने पास हो जाएगा माइनस एक्स प्लस वाई। और ये डिक्रीमेंट कितना है, थर्टीन एम एल का है, तो थर्टीन इज इक्वल टू अपने पास कितना हो गया, एक्स बाई टू प्लस कितना हो गया, x by two plus two y का अपने पास कॉन्ट्रेक्शन हो गया, टू वाई का अपने पास कॉन्ट्रेक्शन हो गया। और एक फर्दर इसे NaOH से KOH सॉल्यूशन से टाइट्रेट किया है तो ये कितना हो गया, ये अपना पास हो गया 14 इज इक्वल टू CO2 के साथ रिएक्ट करेगा तो ये आ जाएगा x प्लस वाई के इक्वल हो जाएगा। तो यहां से अपने पास x इज इक्वल टू कितना हो गया, टेन एम एल हो गया, और y इक्वल टू कितना हो गया, फोर एम एल हो गया। तो अपने पास हीलियम का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, हीलियम का वॉल्यूम अपने पास सिक्स एम एल हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट आंसर हो जाएगा सिक्स एम एल। ओके, देखते हैं next, oxidation number of the boron in the this compound. यहां पे C A two B six O eleven, general oxidation state होती है कैल्शियम की टू, तो two into two plus six x minus two into eleven, तो एक्स इज इक्वल टू अपने पास आ जाएगा प्लस थ्री, तो आंसर हो जाएगा three. Okay dear students, next.